हेलो फ्रेंड्स, मैं रिया यादव आपकी फिजिक्स की mentor. Welcome to my channel Purvanchal study platform. तो कल हमने वर्क और टाइप्स ऑफ वर्क या फिर कांस्टेंट वर्क के बारे में देखा था। आज उसके आगे हम कंजर्वेटिव फोर्स के बारे में देखते हैं। तो आइए देखते क्या होता है conservative force. If work done by the force is independent of path follow between two points called conservative force. मतलब अगर वर्क डन पाथ पे इंडिपेंडेंट है, मतलब कि डिपेंड नहीं है, तो उसको कंजर्वेटिव कहते हैं। मतलब कि बिटवीन टू पॉइंट्स, किसी दो पॉइंट्स पे वो पाथ को फॉलो करता है। Depend only initial and final position, और बस इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है ये। और नॉन कंजर्वेटिव क्या होता है ये देखते हैं। If work done by the force depend of the path follow any two points, ये पाथ पे डिपेंड होता है, मतलब ये रास्ते पे डिपेंड करता है, ये भी दो पॉइंट को फॉलो करता है। इसका एग्जांपल है फ्रिक्शन फोर्स और विस्कस फोर्स। और फिर हम देखते हैं Energy के बारे में। The capacity of doing work is known as energy. आप कितना काम कर सकते हैं ये आपकी Energy को बताता है। आपने एक्चुअली कितना काम किया ये वर्क होता है, लेकिन आप कितना काम कर सकते हैं ये Energy होता है। इट इज़ स्केलर क्वांटिटी, ये स्केलर क्वांटिटी होती है और इसका dimension M L square T minus two होता है और इस एस आई यूनिट जूल और सी जी एस में इसकी यूनिट अर्ग होती है। प्रैक्टिकल यूनिट इसकी इलेक्ट्रॉन वोल्ट और फिर इससे बड़ी यूनिट किलो वाट आवर होती है। इसमें रिलेशन क्या होता है, वन जूल इक्वल टू टेन की पावर सेवन अर्ग और one electron volt equal to one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल और one kilo watt hour equal to ten three point six into ten की पावर सिक्स जूल और one calorie equal to four point six joule. और काइनेटिक Energy क्या होता है, the production of energy due to motion of body is called as kinetic energy. ऐसी कोई भी Energy जो किसी ऑब्जेक्ट या मास के मूवमेंट से पैदा होती है या उससे निकलती है, ऐसे को हम काइनेटिक Energy करें। जैसे कि आप बैडमिंटन खेल रहे हो, आप शटल कॉक को मार रहे हो, वो मूव करके जा रहा है, तो वो काइनेटिक Energy. आप फुटबॉल को मार रहे हो लेकिन वो जब तक मूव करे तभी तक वो काइनेटिक Energy है। तो आज यही हो गया काइनेटिक।